बूर्णिंग बच्चों मैं दिपक जाकर फेकल्डी ओफ जियोग्रोफी एट सास्त्री सीनेर शेकंडरी स्कूल फटेपु शेकावाटी बच्चों हम बात कर रहे थे पिछले ज्याय में भारती जन्सिंग क्या वित्रण यहुं गनत्वे के बारे में आज हम बात करेंगे ब परनुसे की सामाजिक विशेष्टाओं का वर्नन के दता है इस अध्याय में हम ग्रामिन नगरिय जन्सिंग्या लिंगानुपाद आयूसरंचना शाकसरता परजात ये संग्ठन इत्यादी के वारे में अध्यान करेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रामिन नगरिय जन् ग्रामिन नगरिय जन्सिंग्या में इनकी जो मुक्य विशेष्टा है किरामिन नगरिय जन्सिंग्या की मुक्य विशेष्टा है कि भारत की अधिकांस जन्सिंग्या कहां गाओं में निवास करती है और इसमें अधिकांस लोग हैं वो कर्षी पर निर्बर होते हैं जबकि नगरिय जन्सिंग्या की मुक्य विशेष्टा है कि नगरों के अधिक लोग गैर कर्शी कार्या में सलंगने रहते हैं सन 1921 की बात करें तो बारत में अच्छी पाइंट आठ परतिसे जन्सिंग क्या है वो ग्रामिन थी और ग्यारा पाइंट दो परतिसे जन्सिंग क्या है वो नगिरिय थी और वर्तमान की बात करें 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 तो इस अर्ट-चैट पाइंट आड जिरो जन्सिंग क्या है वो ग्रमिन थी वर्तमान की निए 2011 याई है के में पूर्प घर जन सिंख्या के अंतर गयव को बात करें बारत में कुल गांओं कि सिंख्या की बात करें खृलां कि पृलालाग हैr 2014。000 और ऐप 8666ह घाना है दो हजार सि खर गयारा कैनलोग कि अनुसर। بعत में कितने 6.000.000.000.000 सड़ सट गां है 1 तो नगर उंकी बात करें तो 2011 किल शाथ दार 935 नगर हैं वारत में कि अगर छीथिए अधिक गाउं की बात करें जोड़े सबस्क्राइर है उत्तर बर्देश में कितने हैं एक लाख 6704 गाम है उत्तर परदेश में दो हजार ग्यारा के नुसार और नगरों की बात करें तो सबस्चे अधिक नगर हैं वो हैं तमील नाडु में कहां पर हैं तमील नाडु में कितने हैं 721 नगर हैं कितने हैं 721 नगर हैं उसके बाद हम बात करें अपने राजस्तान की तो राजस्तान में गाओं की संक्या है वो है 4484 इतनी है 4484 और राजस्तान में नगरों की बात करें तो राजस्तान में नगरों की संक्या है 125 कितनी है 125 उसके बाद हम बात करते हैं कि सबसे अधिक ग्रामिन जन्सिंग क्या सबसे अधिक ग्रामिन जन्सिंग क्या कहां पर रहा है सबसे अधिक ग्रामिन जन्सिंग क्या है वो है हिमाचल पर्देश में काब रहे हिमाचल परदेश में इतनी है निवाशी पाइंट 936 जन्सिंग्या बारत की इमाचल पर देश की निवाशी पक्रदेश स्वा Garouts करती है गाओं में निवाश करती है जबकि इसके विप्रीत अगर नगरिय जनसिंग्या की बात की जाए तो नगरिय जनसिंग्या और सबसे कम कहां पर रहे हिमाचल पर्देश में कहां है हिमाचल पर्देश में कि इस अञार कि यह सी अब सबसे में सबसे अधीक ऊशीन पर फरिया नगरिय करते हैं जबसे करिकल से बाइत रहे हैं कि कि आधिक है कि यह सबसे अधीक है नगरिये जनसिंग्या है ऑधीक já नगरियाल जंशिंग्या वह रहें है दोर रहा है मिजोर की 51.5 एक जनसिंग क्या इतनी 51.5 एक परतिस जनसिंग क्या का नगरों में निवास करती है और दुशेश है वो गाओं में यानि नियूंतम ग्रामिन जनसिंग क्या सबसे कम कहां पाइदाती है नियूंतम की बात करें तो वो है मिजोरम कौन सा मिजोरम उसके बाद नगरीय जनसिंग क्या वर्दी के कारण क्या है बारत में नगरीय जनसिंग क्या वर्दी के पर्मुक कारण कौन कौन से है उनमें सबसे पहला नमर आता है रोजगार का नगरिये जनसंग्या वर्दी के कारण कौन कौन से हैं सबसे पहले बात आती है कौन कौन से हैं नगरिये गाउं में रोजगार का बाद गाउं में रोजगार का बाद दूसरा गाउं में शिक्षा का बाद दूसरा गाउं में शिक्षा का बाद दूसरा गाउं में शिक्षा का बाद दूसरा गाउं में गाउं में चिक्षा का बाद चिकित्ष्या का वाव, चौता है, परिवहन एवं संचार साधनों का विकास का नगरों में, परिवहन एवं संचार साधनों का विकास का नगरों में, शिक्ष्या का परशार, ओदोगी करेंग, नगरी आकर्षन, यह सभी क्या है, नगरी दंसिंग क्या वर्जी के कारण है, अब गावों में रोजगार का वाव पायता है, तो रोजगार प्राप्त करने के लिए गावों के लोगें किस और नगरों की और आकर्षिते होते हैं, नगरों की ओर जाते हैं सिख्षय प्राप्त करने के लिए गावंसे लोग कहां कि और प्रवास करते हैं जी किच्छा स्विधाय भी गावं में नियुद दोने के कारण लोग जीर जीर जी किस तरब नगरों की आरहिए अगरसर हो रहे हैं अ Abram लोग हैं कि साधनों की कमी पाइदा आती ए संचार के साधनों की कमी पाइदाती ए और यह चाती है नगरों में आसानी से उत्रोट होने के कैरण गाओंस ये जरै रही है उसके बाद नगरों की और प्रवाशिति हो रही है उसके बाद नगरिय जनसिंग क्या वर्दी उसके बाद हम बात करते हैं लिंगा नुपाद की यह तो आपका उगरा ग्रामिन वे नगरिय जनसिंग क्या उसके बाद हम बात करते हैं लिंगा नुपाद पहली बात लिंगा नुपाद कहते किसे हैं? किसे कहते हैं लिंगा अनुपात किसे कहते हैं लिंगा अनुपात अस्त्री पूरुस के अनुपात को यह क्या कहता है लिंगा अनुपात कहता है अस्त्री यहों पूरुसों के अनुपात को विश्वे के विविन देशों में परती जार इस्त्रियों पर पुरुसों की संक्या की करना की दाती है बाहरत जैसे देश में परती जार पुरुसों पर इस्त्रियों की संक्या के अनुपात कोई क्या कहा दाता है लिंगा अनुपात कहा दाता है लिंगानुपाद ग्याद करने का सुत्तर है पूरुसों की जनसिंग क्या लिंगानुपाद बराबर पूरुसों की जनसिंग क्या पूरुसों की कुल जनसिंग क्या बट्टा इस्त्रियों की कुल जनसिंग क्या इस्त्रियों की कुल जनसिंग क्या गुणा अजार गुणा अजार ये क्या है लिंगानुपात ग्यात करने का सुत्तर अब हम बात करते हैं बारत में लिंगानुपात की कहाँ पर बारत में लिंगानुपात या बारत के संद्रब में लिंगानुपात तो बारत के संद्रब में लिंगानुपात की बात करें नहीं तो वरतमान में ययने दो हज्यार झीरा के आउंकडों के नुशार जो हज्यार जीरा के आऊंकडों के नुशार बारत का लिंगानुपात कितना है 940 नहीं, परती जार पुरुषों पर कितनी इस्त्रियां है 940 लेकिन हम सन 1901 से लेकर देखें सन 1901 से लेकर देखें तो 1901 में लिंगानुपा था वार्थ का 902 कितना था? 902 लेकिन दिरे दिरे इसमें क्या आती गई? कमी आती गई और सन गुनी सो इक्राण में तक आते आते यह नो सो बैतर से हो गया 927 कितना हो गया 927 उसके बाद अगले दो दसकों में यानि 2001 और 2011 में फिर से बारत में लिंगानुपात वर्दी हुई 927 से बढ़कर सन 2001 में लिंगानुपात हुआ 933 और 2011 कि अनुसार लिंगानुपात हो गया 940 यानि पर 30,000 पर 2011 कि अनुसार भारत में कितनी इस्त्रिया है 940 उसके बाद हम इस लिंगानुपात को दो बागों में बांट कर यानि राज्य अस्तर पर लिंगानुपात को देखें तो इसे दो बागों में मारते हैं राज्य अस्तर पर लिंगानुपात को दो बागों में और ये दो बागों कौन से हैं बचो इन दो बागों में पहली बात राश्ट्रिय ओस्षत से अधिक लिंगानुपात वाले राज्ये और दूसरा है राश्ट्रिय ओस्षत से कम लिंगानुपात वाले राज्ये अब राश्ट्रिय ओस्षत से अधिक लिंगानुपात वाले राज्ये कौन से हैं तो राश्ट्रिय ओस्षत कितना है नो सो चारीश जो विश्वे के ओस्षत लिंगानुपात से बहुती कम है और भारत में कितनी 940 जो बहुत ही कम है अब हम बात करते हैं राष्टिय ओस्ट से अधिक लिंगानुपात वाले राज्ये इनमें सबसे पहला नमर आता है वो आपका आता है एक नमर पर केरल का कहां कहाता है चेरल का जहां का लिंगानुपात कितना है एक हजार चोराशी यहनी परती जार पूरसों पर यहां कितनी इस्तिरियां है एक हजार चोराशी इस्तिरियां है उसके बाद दूसरा नमर आता है तमील नाडु का दूसरा नमर कहां कहाता है तमील नाडु का तमीन लाडू में, परती जार पूरसों पर, कितनी इस्त्रियां हैं, नो सो पिचान में, कितनी हैं, नो सो पिचान में, उसके बाद तीसरा नमराता है, अंदर परदेश का, कहा का, अंदर परदेश का, अंदर परदेश में, परती जार पूरसों पर, कितनी इस्त्रियां हैं, 902 में कितनी है 902 में उसके बाद हम बात करें के अंदर साशित परदेशों की के अंदर साशित परदेशों में पांडी चेरी कौनसा पांडी चेरी जहां का लिंगानुपाद कितना है पांडी चेरी का लिंगानुपाद है वो है 1030 परती जार पूरुसों पर कितनी एक जार गुन तीस इस्त्रियां पाई जाती हैं उसके बाद पांडी चेरी के बाद आता है लक्स दीव कौन सा लक्स दीव जहां का लिंगानुपात है नो सो पैनतारिस तो यह थे राष्ट्रिये ओस्ट से अधिक लिंगानुपात वाले राज्ये उसके बाद हम बात करते हैं राष्ट्रिये ओस्ट से कम लिंगानुपात वाले राज्यों की तो इसमें सबसे पहला नमर हम लेते हैं नमर एक पर हरियाना कौन सा लेते हैं अरियाना अर्याना का लिंगानुपाद कितना है आठ सो सतन्तर कितना है आठ सो सतन्तर यहने परति जारपूरु समर अर्याना में कितनी स्तिया है आठ सो सतन्तर और अर्याना के मेंदरगड़ की बात करें तो वहाँ पर तो साथ सो चोतरी वहाँ का लिंगानुपाद तो और भी बहुत कम है अर्याना में 877 उसके बाद जम्मू कश्मीर कहाँ पर दूसरा लेते हैं हम नियुन्तम में जम्मू कश्मीर और जम्मू कश्मीर का जो लिंगानुपाद है वो कितना है? वो है 883 32% कितने इस्तिया है? 883 उसके बाद हम बात करते हैं नम्मर तीन पर शिक्किम कौन सा है शिक्किम और शिक्किम का लिंगान उपाज कितना है 889 कितना 889 परतिज आर्पुसमर कितने इस्त्रिया है आर्ट्सो निवाशी उसके बाद अपना राजस्तान आता है जिसके अंत्रकर कितने है नोग सो अठाइस राजस्तान का लिंगान उपाज कितना है 928 राजस्तान से पहले एक और आता है पंजाब हो ली गया पंजाब पंजाब का लिंगान उपाज है आर्जसो पिच्छाण में यहने परति जारपूर समर कितने इस्त्रियां आशो पिच्चान में इस्त्रियां होती है तो यह था निउन्तम में लिंगानुपात सबसे कम कहा है अरियाना का उसके बाद जम्मू कश्मीर, सिक्किम, पंजाग, फिर अपना रास्तान आता है के अंदर सासित परति परति जारपूर समर कितने इस्त्रियां है उसके बाद दादरा नगरहवेली उसके बाद कहा है दादरा नगरहवेली का लिंगानुपात यहनि कहने का मतलए सबसे कम लिंगानुपात कहा है दम्मन वद्दीव का परति जारपूर समर मात्र कितनी इस्त्रियां पाद आते हैं आपरे 618 एक बात लगे आ तो और द्यान में कर लेना वज़ो आपने कख्सा में पढ़े थे केंधर सासीच परदेशों के बारे में और मैंने आपको बता जिया था कि पहले केंधर सासीच परदेश साथ है और मैंने बता था नो हो गए है अब नो नहीं हैं वर्तमान में केंदर साशित परदेश आठ हैं, कितने हैं, आठ हैं, जो यह दमन वा दीव और दादरा नगर वेली हैं, इन दोनों को एक केंदर साशित परदेश बना जिया गया है, और इनकी राज़ता नहीं कर दी गई है, दमन, और यह कब किया गया, 26 जनवरी 2020 को दमन वा दीव और दादरा नगर वेली, दोनों को मिलाकर एक केंदर साशित परदेश बना जिया गया है, यह दिनी वर्तमान में वारत में 28 राज्जे और आठ केंदर साशित परदेश हैं, तो हम बात करें तो राज्य में लिंगानुपात की बात करें तो सबसे का मर्याना का के अंदर सासित प्रजशों में बात करें तो दमन्व अधीव का कितना 618 अधीक्तम की बात करें तो अधीक्तम में सबसे अधीक लिंगानुपात कहां का है राज्यों की बात करें तो सबसे अधीक लिंगानुपात केरल का है कितना एक जार चोराशी परती जार पूरुशं कितनी स्थियां है, एक जार कैंदर साथ परदर संगे बात करें तो सबसे अधिक लिंगानउपात है वो है पांडि चेरी का एक जार गुंड़ती आस्थियां परते जारे पूरुसों पर तो यह था अपना लिंगा अनुपात और पिछला जो हमने पढ़ा टॉपिक वो था ग्रामिन नगरिये जन्सिंख्या नेक्स्ट कक्सा में हम आयुस रंजना के बारे में अध्यान करेंगे दन्यवाद